हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे gyan for you YouTube channel पर। दोस्तों आज जो मैं टॉपिक टॉपिक लेकर आया हूँ ये ऑनलाइन अप्लाई के बारे में है। दोस्तों कुछ ही दिन पहले दो वैकेंसी आई थी जे एस एस सी के तरफ से झारखंड में। झारखंड में जो रिक्वायरमेंट आई थी पुलिस के रिगार्डिंग, जिसमें से एक था ट्वेल्व पास के लिए और एक था टेंथ पास के लिए। तो टेंथ पास के लिए जो वैकेंसी आई थी उसका ऑनलाइन अप्लाई अभी चालू हो गया है दोस्तों, वो ऑनलाइन अप्लाई भर सकते हैं आप लोग। तो उसी के रिगार्डिंग हम लोग आज वीडियो बनाने वाले हैं, उसके बारे में देखने वाले हैं कि इसको ऑनलाइन अप्लाई कहाँ से जाके करना है, कैसे कैसे करना है, उसका स्टेप टू स्टेप हम लोग देखेंगे। तो इसके लिए हम लोग का चैनल पर बने रहें, वीडियो को अंत तक जरूर देखें, पूरी समझ में आ जाएगी किस कैसे इसको ऑनलाइन अप्लाई करना है। उसके बाद अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और साथ ही साथ बेल घंटी को भी दबा लें। दोस्तों मैं जैसे दिखा दे रहा हूं आप लोगों को स्क्रीन पे देखिए, मैं कुछ ही दिन पहले उसके भी रिकॉर्डिंग वीडियो बनाई थी जो दी गई थी। पहला देखिए ये एक आई थी ये वीडियो, हम लोग का चैनल पे जाइएगा तो डिटेल पता चल जाएगा। पहली वीडियो जो था ट्वेल्व पास के लिए दी गई थी, उसके बाद दूसरी वाली जो थी टेंथ पास के लिए थी। ये देखिए ये टेंथ पास के लिए ये वीडियो बनाया था मैंने। इसी के रिगार्डिंग हम लोग आज देखेंगे कि इसका ऑनलाइन अप्लाई कैसे है। इसी ये टेंथ पास के लिए दिया गया है, जैसे दिया गया है देखिए टेंथ टेंथ पास छात्रों का सुनहरा अवसर जो वाले वीडियो है। उसके अब देखेंगे कि ऑनलाइन अप्लाई इसको कैसे करना है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप लोगों को जैसे दिखाई दे, दे रहा है मैं क्रोम पे आ गया हूँ। क्रोम पे आने के बाद आप लोगों को करना क्या है, आप लोग सीधे गूगल पे टाइप कीजिए। सपोज आप लोगों को वेबसाइट अगर नहीं पता है तो गूगल पे सीधे टाइप करिए कि जे एस एस सी, बस इतना करके आप लोग इंटर कर दीजिए। करने के बाद आप लोगों को आ जाएगा यहाँ पे वेबसाइट। पहला वाला वेबसाइट जो है उसी पे हम लोग को जाना है और विजिट करना है। देखिए जे एस एस सी जिसका वेबसाइट दिया गया है W W W dot J S S C dot N I C dot in, ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है। यहीं से आप लोगों का ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। कुछ नोटिफिकेशन आती है इसके रिगार्डिंग तो भी आपको यहीं पे मिलेगा, और अभी जो नोटिफिकेशन आई है वो भी यहीं पे मिल जाएगा। ये उसका ऑफिशियल वेबसाइट है। तो हम लोग चलते हैं यहीं पे। और एक बात बता देना चाहता हूं दोस्तों, क्योंकि हम लोग थोड़ा स्टेप में देखेंगे, डिटेल में देखेंगे कैसे इसको ऑनलाइन अप्लाई करना है, तो हो सकती है वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। हम लोग इस पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करते ही हम लोग इसका ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाते हैं। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जे एस एस सी का, जैसे यहाँ पे देख रहे हैं झारखंड स्टाफ सिलेक्शन कमीशन।
यहाँ पे आने के बाद आप लोग थोड़ा नीचे आ जाइए, लेफ्ट साइड में देखिए आप लोगों का इम्पोर्टेंट लिंक दिया गया है। यहाँ पे इस टेबल पे सारे के सारे इम्पोर्टेंट लिंक्स है। इसमें से हम लोगों को किस पे जाना है, हम लोगों का पहला वाला देखिए दिया गया है अप्लाई का रिगार्डिंग दिया गया है एप्लीकेशन फॉर्म का, दूसरा वाला एडमिट कार्ड का दिया गया है, आंसर की, रिजल्ट, स्कोर कार्ड, ये सब दिया गया है। तो हम लोगों को पहला वाला लिंक पे जाना है और यहीं से ऑनलाइन अप्लाई होगा। हम लोग इस पर क्लिक कर देते हैं, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए क्लिक कर देते ही एप्लीकेशन का जितने भी वैकेंसी हैं उस सब का यहाँ पे लिंक आ जाएगा। और राइट साइड में देखिए एक्शन दिया गया है, उसमें क्लिक करके अप्लाई now दिया गया है। यहाँ पे क्लिक करके आप लोग ये सबका अप्लाई कर सकते हैं। तो हम लोग जो देख रहे हैं टेंथ पास पुलिस वाला, उसके लिए ये है पहला वाला ही जो दिया गया है एक नंबर में, इसी पे हम लोगों को क्लिक करना होगा। उसके बाद वो पोर्टल पे चले जाएंगे जहाँ से हम लोग ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ अप्लाई now पे। उसके बाद देखिए एक मैसेज आ रहा है, इसको आप लोगों को ओके करना पड़ेगा, तभी आप उस पेज पे जा सकते हैं। अदरवाइज कैंसिल करेंगे तो आप लोगों का कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्लिक कर देते हैं ओके पे। ओके पे क्लिक कर देते हैं, एक नया टैब ओपन हो जाएगा आप लोगों का। नया टैब ओपन हो जाने के बाद देखिए लेफ्ट साइड में सबसे पहले देख लेते हैं क्या दिया गया है। देखिए यहाँ पे फॉर रजिस्टर्ड कैंडिडेट, जो जो पहले रजिस्टर्ड कर चुके हैं इस अप्लाई के लिए, अप्लाई करने के लिए इस जॉब के लिए, वही कैंडिडेट यहाँ पे क्लिक करके आप लोग अगला जो प्रोसेस है पेमेंट के रिगार्डिंग यहाँ पे कर सकते हैं, वो मैं दिखा दूंगा लास्ट में। और अभी जो फर्स्ट टाइम कर रहे हैं उसके लिए आप लोगों को करना होगा अप्लाई now, यहाँ पे क्लिक करके जाना होगा। और यहाँ पे देखिए दिया गया है उसका ईमेल कॉन्टैक्ट दिया गया है, कुछ क्वेरी है तो यहाँ से आप लोग कर सकते हैं वो चीज़। और उसका डिटेलिंग यहाँ पे दिया गया है, शॉर्ट में दिया गया है, कब से ऑनलाइन भरा जाएगा, क्या क्या, उस सबका डेट यहाँ पे मेंशन किया गया है। देखिए इस टेबल पे मेंशन किया गया है। तो मैं जल्दी से चलता हूँ अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करके और देखते हैं क्या है। इसको क्लिक कर देते ही हम लोग का एक न्यू टैब फिर से ओपन हो जाता है। यहाँ पे डिटेल हम लोग का भरने का रहेगा, जिसमें पहला वाला दिया गया है देखिए, are you a local resident of Jharkhand, अगर हाँ है तो येस करिए, नहीं तो नो कर दीजिए। चलिए मैं येस करके जाता हूँ आगे। सिलेक्टेड डिस्ट्रिक्ट, आप लोगों का लोकल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। मैं जैसे रांची दे देता हूँ, ये एग्जाम्पल के तौर पे मैं दे रहा हूँ, आप लोग जो जो डिस्ट्रिक्ट से आते हैं वो सब करिएगा। Unique certificate, number of local resident का यहाँ पे आप लोगों का सर्टिफिकेट का नंबर लगेगा। नंबर लगने के बाद यहाँ पे वो नंबर लगेगा। मैं उतना वेरीफाई होके नहीं हूँ कि सारा यहाँ पे आप लोगों को भर दूँ, बस बता दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पे आप लोगों का Unique certificate number of local resident का सर्टिफिकेट आप लोगों का यहाँ पे उस नंबर यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। आप लोगों का डेट यहाँ पे देना पड़ेगा। यहाँ पे जैसे आप लोग क्लिक करिएगा यहाँ पे आ जाएगा कैलेंडर, कैलेंडर से आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ से आप लोग भर दीजिएगा। उसके बाद आप लोगों का इशू अथॉरिटी किसके थ्रू इशू हुआ है, S D O and D C. ये जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों आप लोगों का यूनिक सर्टिफिकेट, ये आप लोगों का जो आधार ये हुआ था, सॉरी जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, तो ये सबका डिटेल यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद उसका इशू, उसके बाद थर्ड नंबर में देखिए लैंग्वेज, थर्ड नंबर में जो दिया गया है select language of paper paper two. पहला पेपर तो आप लोगों का कॉमन होगा, सबके लिए सेम रहेगा। पेपर टू के लिए आप लोगों का लोकल वाला जो लैंग्वेज होगा उसको आप लोगों को सिलेक्ट करना पड़ेगा, किस लैंग्वेज में आप लोग एग्जाम देना चाहते हैं। अगर आप लोग पंचायत सचिव एग्जाम दिए थे या तो फिर अमीन का एग्जाम दिए थे तो आप लोगों को अच्छी तरह पता होगा। इसमें आप लोगों को देना पड़ेगा, जैसे हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, संथाली, बंगाली, मुंडारी, हो, खड़िया, कुड़माली, ये सब नागपुरी, उड़िया वगैरह सब दिया गया है। तो इसमें आप लोगों को देना पड़ेगा कि लोकल लैंग्वेज आप किसको सिलेक्ट करेंगे, उस पेपर का आप लोगों का सेकंड पेपर एग्जाम देना होगा। तो मैं फ़िलहाल हिंदी ले लेता हूँ। उसके बाद आप लोगों का फोर्थ नंबर में देखिए कैंडिडेट का नाम देना होगा, यहाँ पे आप लोगों का कैंडिडेट का नाम देना होगा। उसके बाद यहाँ पे फाइफ्थ नंबर में जेंडर दिया गया है, जेंडर आप लोग मेल हैं फीमेल है, ये सब मेंशन कर लीजिएगा। उसके बाद आप लोग यहाँ पे मैरिड हैं, शादीशुदा हैं नहीं है, वो चीज़ दे दीजिएगा। अनमेरिड, मैरिड, डिवोर्स क्या है उसके आधार से। उसके बाद सातवां नंबर में देखिए, सातवां नंबर में आप लोगों का आधार कार्ड का नंबर लगेगा। आठवां नंबर में जो दिया गया है, ये आठवां नंबर में जो दिया गया आइडेंटिटी मार्क, आप लोगों का दो आइडेंटिटी मार्क जो आप लोगों का बॉडी में है, कुछ यूनिक नाम जो कुछ कार्टून है या तो कुछ मार्क है, मोल मार्क वगैरह है, तो वो चीज़ आप लोगों को दो देना पड़ेगा शरीर में कोई भी दो। उसके बाद नाइन्थ में फादर्स का नाम दिया गया है, टेंथ में मदर का नाम लिखना होगा, आपको रिजर्वेशन कैटेगरी देना होगा ग्यारह नंबर में। आप लोग किस में आते हैं, अनरिजर्व में आते हैं, ई बी सी वन में, B C one, S T, S C किस में आते हैं, वो चीज़ सेलेक्ट कर लीजिएगा। मैं अनरिजर्व अभी दे दे रहा हूँ जिसे। उसके बाद आधार कार्ड का नंबर देना होगा, इसमें आप लोगों का सेवेंथ नंबर में आधार कार्ड का यहाँ पे पूरा नंबर देना पड़ेगा। ओ सॉरी, आधार कार्ड का नंबर तो ये सब मैंने पहले पहले बता दिया है। उसके बाद आप लोगों का यहाँ पे मैंने ग्यारह नंबर तक बता दिया था रिजर्वेशन कैटेगरी। ये हो जाने के बाद आप लोगों का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लगेगा, और डेट ऑफ बर्थ आप लोगों का मैट्रिक सर्टिफिकेट के आधार से जो दिए थे वो चीज़ यहाँ पे मेंशन करना होगा। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ हो जाने के बाद आप लोगों का देखिए यहाँ पे मोबाइल नंबर दिया गया है, मोबाइल नंबर इसमें दे दीजिएगा। यहाँ पे आपका मेल आईडी दे दीजिएगा। दोस्तों आजकल जितने भी वैकेंसी आ रही है लगभग सब ऑनलाइन ही हो रहा है, तो आप लोग अगर अभी तक ईमेल आईडी नहीं बनाए हैं तो ईमेल आईडी ज़रूर से ज़रूर बना लें, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑनलाइन एप्लीकेशन में हो सकता है आप लोगों का मेल के थ्रू ही एडमिट कार्ड आ जाए, बहुत वैकेंसी में ऐसा भी होता है। तो इसके रिगार्डिंग भी मैं एक वीडियो बनाया हूँ, आप लोग मेरा चैनल पे जाके देख सकते हैं कि मेल आईडी कैसे बनाया जाता है, उससे देख के भी हिंट्स लेके आप बना सकते हैं। उसके बाद कम्युनिकेशन एड्रेस देखिए, कम्युनिकेशन एड्रेस दिया गया है। कम्युनिकेशन एड्रेस में आप लोग अभी फ़िलहाल कहाँ रहते हैं। सपोज आप लोग एक स्टूडेंट है, कहीं बाहर रहते हैं, आप लोगों का गांव से या फिर आप लोगों का घर से, तो यहाँ पे आप लोगों का वो एड्रेस देना होगा। डिटेलिंग में भर दीजिएगा आप लोगों का। यहाँ पे भरने के बाद अगर आप लोग जहाँ रहते हैं और जहाँ आप लोगों का घर है वो दोनों सेम है तो आप लोग इस पर टिक कर दीजिएगा, जैसे यहाँ पे दिया गया है। देखिए select a permanent address is same, अगर करस्पॉन्डेंट एड्रेस के साथ अगर सेम है तो आप लोग इसको टिक कर दीजिएगा। ये एड्रेस जो यहाँ पे भरे रहेंगे वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे फिल हो जाएगा। अदरवाइज आप लोग अगर कहीं अभी बाहर में रहते हैं तो आप लोगों को मैनुअल यहाँ पे पुट करना पड़ेगा यहाँ पे राइट साइड में। उसके बाद देखिए पोस्ट का डिटेल दिया गया है। पोस्ट का डिटेल यहाँ पे आप लोगों का इस पर क्लिक करिएगा, आप लोगों का आ जाएगा, जो एक ही पोस्ट के लिए निकाली गई है, एक्सक्लूसिव ये कांस्टेबल का रिगार्डिंग। तो इसमें इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। सेलेक्ट करने के बाद नीचे जाइएगा, आप लोगों का एजुकेशन के रिगार्डिंग डिटेल दिया गया है। इसमें एजुकेशन डिटेल यहाँ पे आप लोगों को फिल करना पड़ेगा। एजुकेशन डिटेल में हम लोग को देखते हैं कि टेंथ और ट्वेल्थ के लिए ही मांगा गया था, तो आप लोगों का टेंथ का यहाँ पे दे दीजिएगा। Name of the school and college institute, कहाँ से आप किए हैं उसका नाम यहाँ पे, किस बोर्ड से किए हैं, अगर झारखंड के हैं तो जेक जे एस सी रांची। उसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट किस ईयर को आप पास किए हैं, आपका परसेंटेज कितना है वो यहाँ पे मेंशन होगा। ट्वेल्व का भी सेम होगा, यहाँ पे मेंशन कर दीजिएगा। और उसके बाद लास्ट में देखिए एक ऑप्शन दिया गया है प्रीव्यू का, इस पर जैसे ही क्लिक करिएगा आप लोगों, इसको क्लिक करने के बाद आप लोगों का एक रिज्यूमे जैसे होता है वैसे ही पेज ओपन होगा। उसमें आप लोगों का जो जो यहाँ पे मेंशन किए हैं सब कुछ एक प्रिंट आउट पेज का जैसे सिस्टम में ही दिखाई देगा। उस पर आप एक बार अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा। हो सकता है आप लोग कहीं से मिस्टेक किए हैं तो उसको कैंसिल कर दीजिएगा, बैक आके फिर से अच्छी तरह से भर लीजिएगा, फिर से एक बार प्रीव्यू करिएगा और देखिएगा कि सब कुछ सही हो गया तो फिर सबमिट बटन आ जाएगा, सबमिट कर दीजिएगा। सबमिट करने के बाद आप लोगों का रजिस्टर्ड कंप्लीट हो जाएगा। कंप्लीट होने के बाद आप लोगों का पेमेंट वाला पेमेंट वाला डिटेल आएगा, वो सब सब पेमेंट वेमेंट कर दीजिएगा। उसके बाद जैसे मैं बताया था कि दूसरा ऑप्शन जो दिया है रजिस्टर्ड करने के बाद एक दूसरा लिंक लेफ्ट साइड में दिखाया था, इस पर आ जाइएगा।
यहाँ पे आप लोगों का वो डिटेल फिल करना पड़ेगा। यहाँ पे जैसे क्लिक करिएगा, आप लोगों को क्लिक करने के बाद आप लोगों का वो पेज आ जाएगा। मैं दिखा दे रहा हूँ, देखिए इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो आप लोगों का एप्लीकेशन लॉगिन वगैरह डिटेल दिया गया है। पेमेंट रेफरेंस नंबर एवं रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे लगेगा, डेट ऑफ बर्थ दीजिएगा, या तो फिर आप लोगों का कैंडिडेट का नाम होगा। दो दो स्टेप में आप लोगों का लॉगिन होगा। अब तो ये सब जनरेट हो जाएगा, आ जाएगा आप लोगों का मोबाइल नंबर या मेल आईडी पे, ये रजिस्ट्रेशन नंबर हो या फिर पेमेंट रेफरेंस नंबर, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद सबमिट करिएगा तो आ जाएगा। अदरवाइज दूसरा ऑप्शन जो आप लोगों का रहेगा, कैंडिडेट का नाम, डेट ऑफ बर्थ, कैटेगरी और फादर्स नेम, ये चार देने के बाद भी सबमिट करेगा तब भी आपका लॉगिन हो जाएगा। ये लॉगिन कर देने के बाद आप लोगों का फिर डिटेल आएगा। हो सकता है ये लॉगिन करने के बाद आप लोगों को देखिए, इसके बाद आप ऑनलाइन पेमेंट करें, तो ये कर देने के बाद नेक्स्ट आप लोगों का आएगा पेमेंट करें, और क्या क्या मांगेगा, थंब, फोटो, सिग्नेचर वगैरह जो भी मांगेगा इसके बाद ही मांगेगा। ये सब डालने के बाद सर्टिफिकेट का स्कैन कॉपी भी मांग सकता है, वो सब सबमिट करने के बाद सबमिट करेगा तभी जाके आपको करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको जो पेज मैंने दिखाया वो चीज़ आप लोगों को करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होगा, या तो फिर आप लोग ये डिटेल दे के इसको सबमिट कर सकते हैं यहाँ से दोस्तों। तो आशा करता हूँ आप लोगों की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल घंटी को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और हम लोग का चैनल को बने रहें दोस्तों, हम लोग का चैनल को सब्सक्राइब करके बेल घंटी को दबाए रहें और बने रहें, क्योंकि ऐसा इंपॉर्टेंट जॉब जितने भी आते हैं हम लोग आप लोगों तक यूट्यूब के माध्यम से पहुंचाते रहते हैं दोस्तों। Thank you.